नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दिनेश के वोरा, बिंदास बोल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। Chandrachud आखिरकार उन 600 वकीलों के ऊपर एक किस्म से उन्होंने अपना रोष आक्रोश निकाला। शायद मौके की तलाश में थे। harish salve, पिंकी आनंद और कुल मिला के करीब 600 वकीलों ने जो चिट्ठी लिखी थी उसी का जवाब देना अब Chandrachud ने उचित समझा। दरअसल ये सारे के सारे लोग जो harish salve या बाकी लोग हैं, ये मोदी समर्थक है, बीजेपी समर्थक है। और कहीं ना कहीं जब उन्होंने ये चिट्ठी लिखी Chandrachud साहब को कि भारत में एक विशेष वर्ग, वो विशेष वर्ग एक्टिविस्ट या फिर कोई पत्रकार या फिर कोई वकील भी, वो भारत के संवैधानिक ढांचे को डीरेल करना चाहते हैं और साथ ही में जुडिशरी, न्यायपालिका के ऊपर दबाव डाल रहे हैं, अनड्यू दबाव डालकर उनसे जजमेंट्स लेना चाहते हैं। ये एक दूसरा तरीका था जिसके द्वारा मोदी एक दबाव डालने की परिस्थिति में आ गए अपने मुख्य न्यायाधीश Chandrachud साहब के ऊपर। इस किस्म की चिट्ठी की जितनी निंदा की जाए उतना कम है। मुझे भी समझ नहीं आया कि इन 600 लोगों को जो उनकी श्रद्धा संविधान के प्रति होनी चाहिए थी वो सरकार के प्रति कैसे होगी। उस चिट्ठी से बड़ा क्लियर था कि ये किसी लॉबी के लिए काम कर रहे हैं और उस लॉबी का नाम मोदी लॉबी है। दरअसल मोदी ने न्यायपालिका को हाईजैक तो कर लिया है, नीचे वाले कोर्ट सारे हाईजैक कर लिए हैं, बाकी सारी संस्थाएं भी हाईजैक कर ली हैं, सीबीआई हो, ईडी हो, IT हो, सीवीसी हो, सीएजी हो, एनआईए, सबको हाईजैक कर लिया है। उनका मकसद ये है कि शायद मैं खुद ही संविधान बन गया हूं, मैं ही बाइबल हूं, मैं ही कुरान हूं, मैं ही गीता हूं, मैं ही रामायण हूं। मोदी को इस बात का एहसास हो चला कि वो ईश्वर हैं और वो स्वयं एक संविधान है और कोई भी ऐसा संविधान उन्हें नहीं चाहिए बेसिकली जो किसी और ने लिखा हो, और खास तौर से बाबा साहब अंबेडकर का संविधान हो तो उन्हें मंजूर नहीं, क्योंकि वो ज्यादा पढ़े लिखे थे, बुद्धिमान थे, समझदार थे, संवेदनशील थे और इनमें से कोई भी एक गुण मोदी के अंदर नहीं है। तो मोदी के अंदर हमेशा एक इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स रहता है, एक हीन भावना के शिकार हैं वो कि मैं पढ़ा लिखा नहीं हूं, मेरे अंदर उतनी समझ नहीं है जो इन विद्वानों में है, जो पंडित नेहरू की डिस्कवरी ऑफ इंडिया के थ्रू झलकती है, या फिर सरदार पटेल का जो एकीकरण है भारत का उसमें झलकती है, या बाबा साहब के संविधान में झलकती है। तो अल्टीमेटली इन 600 वकीलों ने एक दबाव डालने की कोशिश की और जैसे ही इनका लेटर आता है तुरंत मोदी जी उसको रिपोस्ट कर देते हैं ट्विटर के ऊपर, देखो कैसे हो रहा है और कैसे भारत की प्रगति के अंदर बाधा डाली जा रही है, ये कहने की कोशिश की एक विशेष ग्रुप के द्वारा।
यानी कि 600 वकील तो जुड़ गए साथ में, लेकिन इन 600 वकीलों की वफादारी किसके लिए है? इनकी वफादारी मोदी के लिए है। ये मोदी के लिए जीते हैं, मोदी के लिए मरते हैं। मोदी के लिए भारत को तानाशाही में धकेला जाए तो उसका भी समर्थन करते हैं। लेकिन अल्टीमेटली Chandrachud साहब Chandrachud साहब ठहरे और एक जगह भाषण देते हुए नागपुर हाईकोर्ट बार एसोसिएशन के शताब्दी समारोह में Chandrachud साहब ने अच्छा खासा इन वकीलों पर अटैक किया कि आप पार्टियों के लिए नहीं, संविधान के लिए वफादार रहें। ये बड़ा अटैक था। ये सीधा अटैक अटैक harish salve, पिंकी आनंद और बाकी जो 600 वकील थे उनके ऊपर अटैक था कि आपकी वफादारी भारत के संविधान के लिए होनी चाहिए, दल राजनीतिक दलों के लिए नहीं, क्योंकि इनकी वफादारी जो है ये बेसिकली पूरी की पूरी देखा जाए तो मोदी के प्रति है। अब जबकि देश में लोकसभा का बिगुल बज चुका था और Chandrachud का ये जो बयान है इससे मोदी को भी बहुत मिर्ची लगेगी और इन 600 जो वकील हैं उनको भी बहुत मिर्ची लगेगी कि अल्टीमेटली चीफ जस्टिस ने ये शब्द क्यों कहे। उनका यह कहना था कि जितने भी वकील हैं या बाकी जज हैं उन्हें संविधान के प्रति ईमानदार रहना चाहिए। ये बात इंपॉर्टेंट थी क्योंकि अभी पीछे अभिजीत गांगुली जो हाई कोर्ट कैलकाटा के जज थे, जिन्होंने अपनी सीट पर रहते हुए बीजेपी के पक्ष में ना जाने कितने जजमेंट्स दिए और वक्तव्य भी दिए, एक तरह से टीएमसी के खिलाफ इस ढंग से उनका क्रूसेड होता था कि जैसे वो हाई कोर्ट के जज ना होकर कोई देखा जाए तो कुछ और हैं, पॉलिटिशियन है। इसने ना केवल न्यायपालिका की गरिमा को चोट पहुंचाई है, बल्कि खासतौर से Chandrachud साहब को अब ये कहने को मजबूर कर दिया कि वकीलों और जजों को संविधान के प्रति ईमानदार होना चाहिए। इसलिए जजों को कहा कि गैर पक्षपातपूर्ण होना चाहिए आपको, यानी कि आपको किसी का पक्ष नहीं लेना है। लेकिन निचले हमने जो अदालतें देखी हैं, उसके बाद हाई कोर्ट के कई स्वरूप देखे, चाहे कलकत्ता के थे या गुजरात हाई कोर्ट के देखे, तो हमने इस बात को पाया कि उनकी पक्षपातपूर्ण रवैया जो था, जो कि बीजेपी के पक्ष में जा रहा था, और एक नहीं कई फैसलों के अंदर, फिर बाद में Chandrachud साहब को उन पर टिप्पणी भी करनी पड़ी। कई और जजों ने भी सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने हाई कोर्ट के जो जजमेंट थे उन पर टिप्पणियां की हैं। जैसे कि अभी मदरसा एक्ट आया तो उसके ऊपर भी एक टिप्पणी की गई कि अल्टीमेटली आपने अपने दिमाग का इस्तेमाल ही नहीं किया, आप अपनी सेंसेस का इस्तेमाल कर नहीं कर रहे हैं कि 17 लाख बच्चे अपनी शिक्षा से अलग हो जाते हैं, 10,000 टीचर अपनी नौकरी गंवा देते हैं और आप कहते हैं अनकॉन्स्टिट्यूशनल है एक ही चीज के अंदर। और फिर ये क्या कहते हैं कि धर्मनिरपेक्षता के विरुद्ध ये कानून है।
सुप्रीम कोर्ट ने बिल्कुल राइटली कहा कि आप इन प्रावधानों को समझ नहीं पाए। ये बड़ी टिप्पणी थी देखा है तो Chandrachud साहब की कि आप इन प्रावधानों को, यानी कि संविधान के प्रावधानों को समझ नहीं पाए कि सेकुलर क्या है। कि ऐसे तो हिंदू स्कूल है, कई जगह गुरुकुल खुले हुए, तो वहां क्या सिखाते हैं आपको, पूजा पाठ नहीं सिखाते क्या? तो Chandrachud साहब जब नागपुर की हाईकोर्ट बार एसोसिएशन के समारोह में थे तो उनका कहना है कि हमारा जो लोकतंत्र है जीवंत है, तर्कपूर्ण भी है, लेकिन हमेशा हमने देखा कि लोगों का झुकाव किसी ना किसी एक राजनीतिक जो सोच है, विचारधारा है, दल है, उसकी तरफ होता है। उन्होंने फिर एरिस्टोटल को कोट किया है, महान दार्शनिक एरिस्टोटल ग्रीस के, कि मनुष्य बेसिकली क्या है कि राजनीतिक प्राणी है, यानी कि वो एक क्या कहते हैं पॉलिटिकल एनिमल है। इसमें वकील भी ऐसे हैं, लेकिन जो वकील हैं, बार के सदस्य हैं, जो जजेस हैं, उन्हें संविधान के प्रति निष्ठा रखने के साथ उसके प्रति प्रतिबद्ध होना चाहिए और पक्षपातपूर्ण नहीं होना चाहिए। जो मर्जी उनकी पॉलिटिकल थिंकिंग हो, लेकिन आप दरअसल संविधान के खिलाफ नहीं जा सकते हैं। ये बात harish salve को, पिंकी आनंद को और बाकी 600 वकीलों को मिर्ची की तरह लगेगी कि अल्टीमेटली इतना बड़ा अटैक क्यों हुआ। उनका कहना है कि जो न्यायपालिका है, जुडिशियल सिस्टम है, वो बायस्ड नहीं हो सकती है, वो बायस्ड नहीं हो सकती है, और हमको संविधान के मुताबिक जो हमसे कहा गया, जो गाइडलाइंस है, उसके मुताबिक जजमेंट देना चाहिए और उसके मुताबिक केसेस को फाइट भी करना चाहिए। अब एक बात और, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर जो सवाल उठाने वाले लोग हैं, अब फैसला कौन सा है, electoral bond का जो फैसला है, इस पर लोग सवाल उठा रहे हैं और Chandrachud साहब को करोड़ों लोग बीजेपी के जो ट्रोलर्स हैं वो ट्रोल भी कर रहे हैं, गालियां दे रहे हैं। तो सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर सवाल उठाने वालों को नसीहत भी दी है कि सुप्रीम कोर्ट की जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है वो कैसे पूरा विश्लेषण करते हैं और जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रिंसिपल्स हैं उनके प्रति जो उनका कमिटमेंट है उसको कैसे पूरा करते हैं। उनका कहना है कि एक बार फैसला हो गया तो फिर वो पब्लिक प्रॉपर्टी हो जाता है और हमारे कंधे चौड़े हैं। एक बड़ी बात कही, हमारे कंधे चौड़े हैं, आप तारीफ करो या आलोचना करो, दोनों को स्वीकार करेंगे, कोई फर्क नहीं पड़ता। आप सोशल मीडिया पर जो मर्जी को, कोई फर्क नहीं पड़ता, हमारे कंधे चौड़े हैं, बर्दाश्त कर सकते हैं। लेकिन उन्होंने ये कहा कि बार एसोसिएशन के सदस्यों को और वकीलों को अदालत के फैसलों पर जब वो अपनी प्रतिक्रिया देते हैं तो उन्हें आम आदमी या सोशल मीडिया की तरह टिप्पणी नहीं करनी चाहिए। यानी कि अगर कोई सुप्रीम कोर्ट के वकील है और वो सोचे आम आदमी की तरह सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर जजेस को गालियां देनी है तो आप गालियां नहीं देंगे। ये बात दरअसल बिल्कुल क्लियर कट रूप से कह दी गई। चुभेगी, बहुत जल्दी चुभेगी, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। Chandrachud साहब की बातें चुभेंगी, मोदी को चुभेंगी। दरअसल ये अटैक एक किस्म से harish salve और 600 वकीलों पर नहीं था, ये अटैक मोदी पर था कि हम पर अटैक करना बंद कीजिए, आप कॉन्स्टिट्यूशनल पद पर बैठे हैं और इनडायरेक्टली जिस ढंग से चिट्ठियां लिखवाकर हम पर आप अटैक कर रहे हैं, ये मंजूर नहीं है। जवाब मुझे भी देना आता है। मुझे लगता है कि बहुत मिर्ची लगेगी सरकार को और मोदी परेशान होंगे, रात को नींद तो नहीं आएगी उनको, पक्की बात है। तो Chandrachud साहब ने ये जो जवाब दिया है, ये मोदी को जवाब दिया है कि आप सरकार के नहीं संविधान के प्रति वफादार बने। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका।